नमस्कार दोस्तों, आज का वीडियो उन लोगों के लिए है जो Fixed Deposit को एक बेहतरीन इन्वेस्टमेंट मानते हैं। मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताऊंगा Fixed Deposit अगर आप लोग करा रहे हैं तो आप लोगों को किस तरह से नुकसान हो रहा है। देखिए, मैं Fixed Deposit के बिल्कुल खिलाफ नहीं हूं, पर अगर आप लोग इस तरह भी सोचते हैं तो आप लोगों के लिए जो रिटर्न होगा ना वो काफ़ी बड़ा डिफरेंस क्रिएट करेगा। और जो मैं आप लोगों से बातें करने वाला हूं उसके बाद आप लोग सोचेंगे कि मुझे अभी Fixed Deposit कराना चाहिए कि नहीं कराना चाहिए, और करवाना चाहिए तो कितने की करवाऊं और फिर उससे मुझे कितना रिटर्न मिलेगा और इससे बेहतर ऑप्शन मेरे लिए क्या-क्या है। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो काफी इंपॉर्टेंट है, दूसरों के साथ भी शेयर कीजिएगा, उनको भी बताइएगा इस बारे में, क्योंकि देखिए टिपिकल इंडियंस की जो सोच होती है, इवन मेरी भी सोच जो पहले थी, मैं सोचता था कि इतनी Fixed Deposit करा देता हूं, इतने सालों में दोगुना हो जाएगा, लेकिन मैं ये नहीं सोचता कि जब वो दोगुना होगा तो उसके वैल्यू क्या होगी उस समय। चलिए इसी तरह कुछ और बातें करते हैं जो आप लोगों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आप लोगों के Fixed Deposit और आप लोगों का जो पैसा है वो सही जगह डालने के लिए। आप देख रहे हैं दोस्तों theindianfever चैनल और मैं हूं आपका दोस्त और होस्ट रवि। आप सभी का एक बार फिर से हमारे और आपके theindianfever चैनल में स्वागत करता हूं। अगर आप लोगों का भी इंटरेस्ट है इसी तरह के और वीडियोस देखने के लिए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करेंगे तो आने वाली हर एक वीडियोज की नोटिफिकेशन आप लोगों तक आती रहेंगी। सबसे पहली चीज दोस्तों कि Fixed Deposit को लेकर के लोग काफी निश्चिंत होते हैं कि हमने Fixed Deposit करा लिया, हम सुरक्षित है भैया, हमारा पैसा, हमारा फ्यूचर, हमारा रिटायरमेंट, हमारे बच्चों का भविष्य बिल्कुल सुरक्षित है। लेकिन दोस्तों आप लोगों को मैं बता दूं कि अगर आप लोगों ने बैंकों में Fixed Deposit करा रखा है, जैसे कि आप लोग एसबीआई में करा रखे हैं, आईसीआईसीआई में करा रखे हैं, स्मॉल फाइनेंस बैंक वगैरह में करा रखे हैं, तो वहां भी आप लोगों का पूरा पैसा सुरक्षित नहीं होता है। आप लोग बैंकों पे क्यों भरोसा करते हैं? बैंकों पे आप लोग इसलिए भरोसा करते हैं क्योंकि वो काफ़ी पुराने होते हैं, आप लोगों के साथ कभी डिफॉल्ट नहीं किए होते हैं, साथ ही उनकी एक स्टेबल banking होती है, यानी कि लोग उन पे भरोसा करते हैं, करते चले आए हैं और उनको कभी भी किसी भी तरह की समस्या नहीं आई है, उनके पैसे कभी गायब नहीं है, किसी भी तरह के चोरी की बातें नहीं आई हैं कि ये फ-, ये मैनेजर ने, फलाना ब्रांच के मैनेजर ने इस तरह का घपला किया वगैरह वगैरह। तो आप लोग बैंकों पे भरोसा करते हैं। खास करके सबसे ज्यादा भरोसेमंद बैंक की बात करें तो इस समय एसबीआई पे बहुत लोग ज्यादा भरोसा करते हैं, एचडीएफसी पे भरोसा करते हैं और भी ऐसे कई सारे बैंक हैं जहां पे लोग अपना भरोसा कायम रखे हैं। तो भरोसा करने का मतलब है दोस्तों कि आप लोग अपना पैसा उनको दे रहे हैं और वो दिवालिया नहीं निकलेंगे, वो बैंक्स कभी बंद नहीं होंगे। लेकिन आप लोगों का एक दूसरा वे में भी सोचना है कि आप लोगों को केवल 5 लाख की ही सुरक्षा मिलती है आप लोगों के बैंकों में जितना भी पैसा पड़ा हुआ है, सेविंग अकाउंट को मिला करके, रिकरिंग डिपॉजिट को मिला करके, या फिर जो बैंकों की एक एक्स्ट्रा डिपॉजिट स्कीम चलती है उनको मिला करके, Fixed Deposit को मिला करके केवल 5 लाख रुपए ही सुरक्षित होता है।
अब मैं कई लोगों को कहता हूं कि आप कंपनी में इन्वेस्टमेंट करो, रिलायंस में इन्वेस्टमेंट करो, मैं कहता हूं कि आप लोग टाटा में इन्वेस्टमेंट करो, फिर वहां पे लोग कहते हैं यार शेयर मार्केट एक जुआ है, ये वो फलाना ढिंकाना, लेकिन बैंकों में पैसा डालने में नहीं सोचते हैं। अगर मैं वही कहूं कि एसबीआई के शेयर खरीद लो तो भी लोग वहां कहेंगे कि नहीं यार एसबीआई के शेयर में नहीं खरीद सकता, जुआ है शेयर, शेयर मार्केट, यहाँ पे पैसा लगाना बिल्कुल भी उचित नहीं है। लेकिन वही बैंकों में उनको पैसा देंगे रखने के लिए। तो यही चीज आप लोगों को ध्यान रखना है दोस्तों कि अगर आप लोग बैंकों पे भरोसा कर रहे हैं तो एटलीस्ट उनके शेयर पे भी भरोसा कीजिए। तो यही मैं आप लोगों को बताना चाहता हूं दूसरे पॉइंट में कि जो आप लोगों का पैसा है वो आप लोगों को सही तरीके से रिटर्न भी कमा करके नहीं दे रहा है। Inflation rate की बात करते हैं दोस्तों, तो Inflation rate इस समय कितना चल रहा है आप लोगों को पता भी है, सात परसेंट से ऊपर Inflation rate, rate 2019 से अभी तक चला हुआ चला आ रहा है। अभी 2019 का पूरी तरीके से डेटा नहीं है इसलिए उपलब्ध नहीं है, लेकिन फिर भी आप लोग इन्फ्लेशन को मान सकते हैं सेवन परसेंट के आसपास चल रहा है, जो कि लगभग 2.3% 2018 से लेकर के इस समय बढ़ा है। पिछले समय लगभग, अ, सिक्स के आसपास था, सिक्स से थोड़ा सा कम था 2018-19 में, ठीक है। तो Inflation rate को अगर आप लोग देखेंगे दोस्तों तो मान लीजिए कि आप लोगों का Inflation rate अभी सात परसेंट है, मान लीजिए साढ़े छह परसेंट भी है, एक मोटा मोटी मान कर करके चलिए कि आप लोगों का Inflation rate अभी प्रेजेंट में छह परसेंट है और आप लोग बैंकों में Fixed Deposit कराते हैं, मान लीजिए Fixed Deposit आप लोग एसबीआई में ही करा रहे हैं और वो आप लोगों को रिटर्न दे रहा है साढ़े पांच परसेंट, छह परसेंट वगैरह वगैरह, इस तरह से अलग अलग टेनर के अकॉर्डिंग आप लोगों को वहां पर रिटर्न मिल रहे हैं। तो अगर आप लोग Inflation rate को कंपेयर करेंगे यानी कि महंगाई दर को कंपेयर करेंगे तो आप लोगों को जो रिटर्न मिल रहा है ना वो नेगेटिव मिल रहा है। मान लीजिए कि अभी सात परसेंट का Inflation rate है और आप लोगों को fd पे छह परसेंट का रिटर्न मिल रहा है, ब्याज मिल रहा है, तो वहां पे आप लोगों को एक परसेंट का घाटा हो रहा है। यानी कि जो आप लोग एक लाख रुपए वहां पे डाल रहे हैं आने वाले समय में वो नाइंटी नाइन थाउजेंड ही होगा, एक लाख पांच हजार छह हजार नहीं होने वाला है, उसकी वैल्यू नाइंटी नाइन थाउजेंड ही होगी जब आप लोग अपना पैसा मैच्योरिटी में निकालेंगे। तो यहां पे दोस्तों सबसे बड़ा नुकसान यही है कि इस समय के Fixed Deposit आप लोगों के Inflation rate को भी बीट नहीं कर पा रहा है, ये आप लोगों को उल्टा नुकसान करा रहे हैं। तो वही मैं आप लोगों को कह रहा था कि आप लोग शेयर मार्केट की तरफ, म्यूचुअल फंड की तरफ मूव करें जहां पे Inflation rate का ज्यादा आप लोगों का इफेक्ट नहीं पड़ता है। अगर आप लोग एसबीआई पे भरोसा करते हैं, अगर आप लोग एचडीएफसी भरोसा करते हैं, अगर आप लोग रिलायंस पे भरोसा करते हैं, तो आप लोग उनके बारे में थोड़ा एनालिसिस कीजिए, उनके शेयर्स में अपना इन्वेस्टमेंट कीजिए, धीरे-धीरे ही अपना इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कीजिए, सीखिए, समझिए। इसी के लिए मैंने आप लोगों के लिए एक Free Demat account का ऑप्शन रखा है, नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप लोग वहां से डीमेट अकाउंट क्रिएट कीजिए। आप लोग किसी भी कंपनी के आईपीओ में, एनएफओ में, आप लोग किसी भी कंपनी के स्टॉक में, म्यूचुअल फंड में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। एक साल तक आप लोगों से किसी भी तरह की फीस नहीं ली जाएगी। तो नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप लोग जरूर इन्वेस्टमेंट कीजिए शेयर मार्केट या फिर इक्विटी की तरफ भी, वरना आप लोगों को हमेशा इस तरह का नुकसान झेलना पड़ेगा। अब मैं ये नहीं कह रहा कि आप लोग पूरा पैसा उठा करके इक्विटी में डालिए, आप लोग इमरजेंसी फंड केवल Fixed Deposit बना करके रखिए और अपने कुछ खर्चों को Fixed Deposit में रखिए।
अब नेक्स्ट पॉइंट मैं आप लोगों के सामने रखना चाहूंगा दोस्तों कि टेनर में काफी माथापच्ची होती है। आप लोगों का एक एक दिन में अलग अलग ब्याज दरें हो जाती हैं। कोई Fixed Deposit 111 दिन में ज्यादा ब्याज दरें देती हैं, तो कोई Fixed Deposit आप लोग पांच साल की भी कराते हैं तो उस समय आप लोगों को उतनी ब्याज दरें नहीं मिलती जितनी 111 दिनों में मिलती हैं। तो ये सब काफी बड़ा झमेला होता है आप लोगों के लिए। तो एक ये भी थोड़ा सा नुकसान है कि आप लोग सही टेनर चूज करते हैं तभी आप लोगों को सही Fixed Deposit पर रिटर्न देखने को मिलेगा। नेक्स्ट चीज दोस्तों जो हमें परेशान करती है वो है Liquidity. Liquidity क्या होती है कि हमें जब पैसे की जरूरत है तो हम पैसा अपना निकालें वहां से, ठीक है। जैसे कि अगर हमें पांच साल की fd करा ली है बैंक में, अब हमें जरूरत पड़ी दो साल में पैसा निकालने की, तो अब वहां पे क्या करेंगे कि आप तो मान लीजिए कि Inflation rate में भी सात सात परसेंट दोनों पे मिल रहा है, अब वहां पे बैंक आप लोगों का पैसा भी काट लेगा, ठीक है। बैंक दो से डेढ़ परसेंट तक का पैसा आप लोगों का जो भी रिटर्न बन रहा है, जो भी इंटरेस्ट होगा उस पर काट लेगा और तीन, जैसे मान लीजिए सात का है तो पांच साढ़े पांच परसेंट कैलकुलेट करके आप लोगों का वहां पे निकाल करके देगा। तो Liquidity भी यहाँ पे आप लोगों को बहुत अच्छी नहीं मिलती है। आप लोगों को इंटरेस्ट रेट पे या फिर कह लीजिए मैच्योरिटी अमाउंट पे जो घाटा होता है वो होना ही होना है। नेक्स्ट चीज दोस्तों आप लोगों का होता है री इन्वेस्टमेंट का इशू। अब री इन्वेस्टमेंट क्या है दोस्तों कि आप लोग जैसे कि मान लीजिए कि अभी कम ब्याज दर है, ठीक है, तो आप लोगों को अभी मान लीजिए छह परसेंट का ब्याज दर मिल रहा है और आप लोगों ने री इन्वेस्टमेंट का ऑप्शन चूज कर रखा है। एक साल बाद आप लोग का मिच्योर होने वाला है, फिर उसके बाद आप लोगों ने Fixed Deposit करवाते समय ये चूज किया है कि हमारा पैसा और जो भी मैच्योरिटी अमाउंट है, जो भी आप लोगों का इंटरेस्ट बना है, वो दोबारा से री इन्वेस्ट हो जाए। देखिए मैं थोड़ा डिटेल में इसलिए समझा रहा हूं कि आप लोगों को चीजें समझ में आ जाए और इन चीजों पे आप लोग जरूर सोचें। तो अगर उस समय जो ब्याज दरें होंगी, मान लीजिए कि अभी छह परसेंट है और उस समय साढ़े पांच परसेंट होगी उतने ही टेनर पे, तो दोबारा से री इन्वेस्ट हो जाएगा। इसी का आप लोगों का उलट फायदा भी है कि अगर वो साढ़े छह परसेंट हो जाता है, सात परसेंट हो जाता है सेम टेनर पे, तो आप लोगों को वही ब्याज दरें भी मिलेंगी। लेकिन इस समय आने वाले एक से डेढ़ सालों में, दो सालों में किसी भी तरह की ब्याज दरों में मुझे तो नहीं लगता कि बढ़ोतरी होने वाली है। तो अगर आप लोग री इन्वेस्टमेंट का ऑप्शन चूज करते हैं तो यहां भी आप लोगों को थोड़ी समस्या हो सकती है। ब्याज दरें हो सकता है कि फ्यूचर में और कम हो जाए Fixed Deposit पे, क्योंकि रेपो रेट कम होगा तो आप लोगों की ये ब्याज दरें जो हैं वो कम होंगी ही होंगी। तो I hope दोस्तों ये कुछ पॉइंट्स हैं जिनको आप लोग ध्यान में रखेंगे। बाकी मैं आप लोगों से चलते चलते कुछ बातें बता दूं तो आप लोग सबसे पहले तो अपने गोल्स को देखिए कि आप लोग किस तरह के गोल्स Fixed Deposit के साथ बना रहे हो, क्योंकि जैसा कि मैंने आप लोग को शुरुआत में बताया, टिपिकल इंडियंस की सोच क्या होती है या फिर टिपिकल जो ट्रेडिशनल इन्वेस्टर्स होते हैं उनकी सोच क्या होती है। इंडियन की बात करता हूं तो सभी लोग कवर हो जाएंगे, तो ये नाइंसाफी होगी जो स्मार्टली इन्वेस्टमेंट करते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों वो सोचते हैं कि इतने टन के लिए करा दिया, इतने समय में हमारा पैसा दोगुना हो जाएगा। केवल उनको वो दोगुना अमाउंट दिखता है, वो Inflation rate नहीं देखते और इस बारे में वो सोचना भी नहीं चाहते क्योंकि उनको इस बारे में जानकारी ही नहीं होती है। क्योंकि मेरे नाना हैं, मेरे दादा थे, तो वो भी जब अपना पैसा इन्वेस्टमेंट करते थे तो Inflation rate, महंगाई दर से उनको कोई मतलब नहीं है, उनको बस अपना पैसा डालना है, 1 लाख रुपए 2 लाख कितने दिन में हो रहा है, कितने साल में हो रहा है, कितने महीने में हो रहा है, केवल उनको ये देखना है। उनको कोई भी मतलब नहीं है कि जो 1 लाख रुपए की वैल्यू अब है वही 1 लाख रुपए की वैल्यू अगर दोगुनी हो जाती है तो उस समय भी रहेगी या फिर उसकी और वैल्यू कम हो जाएगी, उनको इससे कोई मतलब नहीं है। इसी तरह से ट्रेडिशनल इन्वेस्टर सोचता है, वो अपने पैसे को सही तरीके से मैनेज नहीं कर पाता। तो I hope दोस्तों आप लोग अपने पैसे को सही तरीके से मैनेज करेंगे, जो मैंने आप लोगों को थोड़ा सा इस वीडियो में बताया। ये वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा, दूसरों के साथ जरूर शेयर कीजिएगा, और अगर आप लोग चैनल पर नए हैं इसी तरह की और वीडियोस देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर आप लोग शेयर मार्केट में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो मैंने दो ब्रोकरेज की फ्रॉम की आप लोगों को नीचे लिंक दे रखी है, एक होगी Angel की, एक होगी Zerodha की। तो Zerodha पे आप लोगों को 200-300 रुपए लगेंगे ओपनिंग करने पे, और Angel पे आप लोगों को Free Demat account खुलेगा और सारी सुविधाएं दोनों पे ही आप लोगों को सेम मिलने वाली हैं, और ब्रोकरेजेस भी आप लोगों का सेम होता है। चलिए नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं, आप लोगों का दिन शुभ हो, जय हिंद।